नमस्कार दोस्तों, JRB solution में आपका एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था कि किसी श्रृंखला, जब कोई श्रृंखला अनंत तक जाती है तो उसको किस प्रकार से निकालते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कि आ, कोई संख्या सीमित रहती है या फिर कोई क्वेश्चन आ जाता है, जैसे आपके सामने एक क्वेश्चन है कि दोस्तों एक क्वेश्चन है टू फाइव एट ग्यारह और चौदह। तो दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे निकालोगे? तो हमें इस प्रकार के क्वेश्चन को निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर दो आठ ग्यारह और चौदह हमें दिया गया है। अब दोस्तों हम इस क्वेश्चन को किस प्रकार से निकालेंगे? तो दोस्तों आज के क्वेश्चन में हम देखेंगे लुप्त वर्ड, मतलब लुप्त कैसे वर्ड कि किसी कोई क्वेश्चन है या तो उसके बीच में बीच में कोई संख्या लुप्त है या फिर वो क्वेश्चन अनंत तक नहीं जा रहा है, वो सीरीज सीमित है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को निकालने के लिए हम आ, क्या मेथड अप्लाई करते हैं और किस प्रकार से हमें आ, सोचना चाहिए, क्या तरीका अपनाना चाहिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में अंत तक जरूर देखिएगा, इस इस आ, सारे टॉपिक के ऊपर हम बात करेंगे। तो दोस्तों चलते हैं आज के टॉपिक की ओर। सो दोस्तों ये क्वेश्चन है जो इस क्वेश्चन को ही सॉल्व करके देख लेते हैं कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाना चाहिए। हम लास्ट वीडियो में मैंने बताया था आपको कुछ ट्रिक कि हमें सबसे पहले क्या देखना है, इसके बीच का अंतर देखना है। तो दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पर जो अंतर आ रहा है वो हमें आ, किस प्रकार की सीरीज़ दिख रही है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं तीन का है और पाँच और तीन आठ होते हैं, आठ और तीन कितने होते हैं दोस्तों, ग्यारह होते हैं, और ग्यारह और तीन कितने होते हैं दोस्तों, चौदह होते हैं। अगर हमें सबसे पहले क्वेश्चन में क्या देखना है दोस्तों, इस प्रकार के क्वेश्चन में सबसे पहले देखना है उनका अंतर, ठीक है, डिस्टेंस कितनी है, अंतर सॉरी उनका अंतर कितने का है। तो हमें यहाँ पर समझ आ रहा है दोस्तों अंतर। तो सीरीज सीरीज में देख सकते हो दोस्तों तीन तीन की सीरीज बन रही है, यहाँ पर तीन तीन का अंतर आ रहा है, तीन के बाद फिर एक संख्या आ रही है, तीन के बाद फिर एक संख्या आ रही है। हाँ, यहाँ पर दोस्तों एक बात और बताना चाहूँगा इसके बाद कि यहाँ पर इसका आंसर कितना आ जाएगा, चौदह और तीन कितने होते हैं दोस्तों, तो दोस्तों इसके आंसर आ जाएगा यहाँ पर सत्रह, ठीक है, इसको आंसर आ जाएगा यहाँ पर सत्रह। नेक्स्ट हमारा दोस्तों इसमें इसमें मैं एक बात और आपको क्लियर करना चाहूँगा कि अगर आपके पास कोई क्वेश्चन यहाँ पर आ सक आ जाए आ, कि यहाँ पे सम संख्या हो या फिर आ, किसी में आ जाए कि विषम संख्या हो, तो आपके पास ऐसी संख्या आ सकती है कि यहाँ पर कोई सीरीज़ है सिर्फ सम संख्या आ जाए, ये या या फिर कोई सीरीज़ ऐसी चले कि टू और फिर यहाँ पर क्या करें सिक्स आ जाए, या फिर फिर यहाँ पर क्या क्या आ जाए, मल्टीपल क्वेश्चन आ जाए, सिक्स आ रहा है, ट्वेल्व आ रहा है या फोर्टीन आ रहा है, या फिर किसी में आपको आ जाएगा कि जैसे आ, फाइव आ रहा है, फिर इलेवन आ रहा है, सत्रह या इसके बाद सत्रह आ रहा है, सेवनटीन आ रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चन हमें देखने को मिल सकते हैं। ये सीरीज़ है दोस्तों, फाइव है, इलेवन है, सेवनटीन है, फिर इसके बाद नाइनटीन है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन हमें देखने को मिल सकते हैं। इस यहाँ पर क्या है दोस्तों, एक क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं, उन्नीस के बाद फिर यहाँ पर क्या आ जाएगा, ट्वेंटी नाइन है। तो अब यहाँ पर कौन सी संख्या आएगी, तो दोस्तों हम देख सकते हैं यहाँ पर बेसिकली हम समझ सकते हैं कि पाँच है जिसमें भाग नहीं जाता, अभाज्य संख्या है, और सत्रह है, फिर पाँच ग्यारह है, सत्रह है, इसके बाद उन्नीस है। ठीक है, यहाँ पर एक और ले लेते हैं, एक और ऑप्शन ले लेते हैं कि यहाँ पर क्या आ जाएगा, और उन्नीस है, उन्नीस के बाद क्या आ जाएगा, और इसके बाद उन्नीस के बाद जो यहाँ पर संख्या है, क्वेश्चन है कि हमें यहाँ पर एक लुप्त पद है। ठीक है, और इसके बाद उनतीस है। अब इस संख्या में क्या आ जाएगा, एक बार अच्छे से लिख लेते हैं कि यहाँ पर पाँच है, ग्यारह है, फिर इसके बाद प्रश्नवाचक चिन्ह है ये, और फिर इसके बाद सत्रह है और उन्नीस है, फिर इसके बाद प्रश्नवाचक है। अब हमें हमारे पास इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं कि हमें दो जगह क्या मिल गया दोस्तों, प्रश्नवाचक चिन्ह मिल गया कि हमें यहाँ पर जो लुप्त पद है, एक लुप्त पद निकालना है और एक यहाँ के लिए भी हमें लुप्त पद निकालना है। तो सबसे पहले देखेंगे दोस्तों, इसमें हमें अलग ही समझ आता है। ऐसी इस प्रकार की सीरीज काफ़ी बार क्वेश्चन में पूछी जाती है दोस्तों। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि फाइव है और इसके बाद क्या है, ग्यारह है, ग्यारह के बाद सीधा सत्रह पे आ गए, तो एक सीरीज चल रही है। पाँच के बाद जो वर्ड आता है वो ग्यारह होता है, जिसमें किसी भी संख्या का भाग नहीं दे नहीं जाता। ठीक है, ग्यारह के बाद क्या आता है दोस्तों, तो देख सकते हैं हम कि यहाँ पर तेरह आ जाएगा, क्योंकि ग्यारह के पास तेरह ऐसी संख्या होती है जिसमें किसी भी संख्या का भाग नहीं जाता। तेरह के बाद कौन सी संख्या है दोस्तों, सत्रह। सत्रह के बाद कौन सी संख्या है दोस्तों, उन्नीस, और उन्नीस के बाद कौन सी संख्या आएगी, तो दोस्तों आपको देखना पड़ेगा, यहाँ पर आती है तेईस। ठीक है, तेईस ऐसी अभाज्य संख्या है जिसमें किसी का भाग भाग नहीं जाता, और यहाँ पर कितना आ जाएगा दोस्तों, तेरह आ जाएगा। तेरह ऐसी संख्या है जिसमें किसी भी संख्या का भाग नहीं जाता। तो दोस्तों ये अभाज्य संख्या है। इस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं भाज्य और अभाज्य संख्याओं में, तो हमें इस पे इस प्रकार के क्वेश्चनों में ध्यान रखना पड़ेगा दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, और नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों इस प्रकार से आ सकता है कि यहाँ पर देख सकते हैं सेवनटीन है, फोर्टीन है और फिफ्टीन है, ठीक है, ट्वेल्व है और थर्टीन है। अब इस प्रकार के क्वेश्चन को आप किस आ, किस तरीके से करेंगे, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं हम कि इस प्रकार की जो लुप्त संख्या है, लुप्त संख्या पहले बता दूं दोस्तों कि हर एग्ज़ाम में पूछा जाता है, हर एग्ज़ाम के लिए जिस भी एग्ज़ाम की आप कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो उसके लिए लाभकारी है यह टॉपिक, ठीक है। सत्रह है, सत्रह के बाद चौदह आ जाएगा, चौदह के बाद पंद्रह है, पंद्रह के बाद बारह है, बारह के बाद तेरह है। सबसे पहले आपको सोचना है कि ये सीरीज़ कहाँ पे आ रही है, डिक्रीज हो रही है, मतलब अनंत से सम की एक की ओर आ रही है, ठीक है। हम कह सकते हैं कि यहाँ पे अनंत से कहाँ से कहाँ तक आ रही है, एक की ओर जा रही है। तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा दोस्तों, सबसे पहले हम देखेंगे कि इनका अंतर कितना है, ठीक है। तो सत्रह से चौदह गया और चौदह के बाद पंद्रह गया, एक घट रहा है, तीन माइनस हुए, फिर एक प्लस हुआ, ठीक है। और यहाँ पर कितना आ रहा है दोस्तों, यहाँ पर भी तीन माइनस हुए और फिर एक प्लस हुआ। अब यहाँ पे कितने होंगे, तो यहाँ पर कितने होंगे दोस्तों, तीन माइनस हो जाएंगे। अब तेरह में से तीन जाएंगे तो यहाँ पर कितना बचना चाहिए, दस। और फिर इसके बाद ये आगे भी सीरीज़ चलेगी और सीरीज़ आगे किस प्रकार से चलने चलने वाली है, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर दो उदाहरण, दो ऑब्जेक्टिव देने हैं कि इसके पास आगे सीरीज़ क्या होगी। तो इसमें एक क्या हो जाएगा, यहाँ पर तीन माइनस हो गए, फिर एक प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पर ग्यारह आ जाएगा, ठीक है, दस और ग्यारह यहाँ पर लिख देते हैं। इसका आंसर क्या आ जाएगा, दस और ग्यारह, इसका ए आंसर आ जाएगा। कैसे है, कैसे ज्ञात किया दोस्तों, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि पहले तीन माइनस हो रहा है, फिर एक प्लस हो रहा है, फिर तीन माइनस हो रहा है, फिर एक प्लस हो रहा है, फिर यहाँ पर क्या करेंगे, तीन माइनस कर देंगे और एक प्लस कर देंगे। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं। एक और विधि निकाल सकते हैं कि यहाँ पर पहले देख सकते हैं कि ये सम पे जा रहा है, एक एक विषम संख्या है ये सम पर जा रहा है, फिर एक विषम संख्या है ये सम पर जा रहा है, फिर एक विषम संख्या है ये सम पर जाएगा। तो कितने सम पर जा रहा है ये भी हमें देखना है, क्योंकि इसके पास सोलह भी है सत्रह भी, इसलिए इसमें वो मेथड नहीं अप्लाई कर सकती। इसमें हमारी जो हमने मेथड अप्लाई की हुई है ये वाली माइनस करने की, अंतर देखने की, तो ये मेथड ये लाभकारी रहेगी यहाँ पर। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, किस प्रकार से बनते हैं, एक और क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों। जरा सा क्वेश्चन है, इजी है, आपको कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके बताना है क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। तो पंद्रह है, सत्रह है, बीस है, बाईस है, सत्ताईस है, उनतीस है, ठीक है। यहाँ पर आपको बताना है कि इसका आंसर क्या आएगा। तो दोस्तों इसका आंसर क्या निकालेंगे, तो दोस्तों वीडियो पॉज करके आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके इसका आंसर दीजिए। तो दोस्तों चलते हैं, आई होप आपने दे दिया होगा आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पर पंद्रह है, सत्रह आ रहा है, पंद्रह सत्रह, फिर बीस बाईस। यहाँ पर एक, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारा जो आंसर है इसके इंक्रीज़ हो रहा है। अब जब इंक्रीज़ हो रहा है तो पंद्रह के बाद सत्रह, सत्रह के बाद बीस, अब बढ़ भी रहा है, ठीक है, सॉरी इंक्रीज़ हो रहा है पूरे नंबर। तो पंद्रह के बाद कितना है, दो, दो बढ़ गया, ठीक है। यहाँ पर कितना बढ़ गया, तीन बढ़ गया। यहाँ बिल्कुल सी, इजी सीरीज़ है, देख सकते हो। बीस के बाद कितना बढ़ गया, दो बढ़ गया। फिर कितना बढ़ रहा है, फिर कितना बढ़ रहा है। अब हम यहाँ पर देखेंगे कि पंद्रह के बाद बाईस के बाद कितना बढ़ रहा है टोटल टोटल, तो ये बढ़ रहा है पाँच, ठीक है। ये कितने बढ़ रहा है, पाँच। और इसको थोड़ी देर के लिए हम हटा देंगे इसके, क्योंकि हमें दो संख्याओं तक देना है, दो प्रश्नवाचक चिन्ह लगे हैं, मतलब हमें दो संख्याओं तक इसका आंसर देना है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखेंगे कि यहाँ पर कितने का अंतर आ रहा है, पाँच का आ रहा है, ठीक है। और फिर यहाँ पर कितना, कितने का अंतर आ रहा है, दो का आ रहा है। अब इस क्वेश्चन को कैसे निकालोगे, तो दोस्तों आपको कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके देना है इसका आंसर। सबसे पहले हम दे, हमने देख लिया कि इसकी मतलब इसकी जो सीरीज़ बन रही है यहाँ पर सीरीज़ नहीं बन रही है। क्यों क्यों नहीं बन रही है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ दो दो का अंतर है, दो तीन दो तीन का अंतर है, यहाँ पर तीन का अंतर होना चाहिए, क्योंकि इस क्वेश्चन में जो अंतर है वो है यहाँ पर सीधा सीधा पाँच का, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर प्लस दो का अंतर है, अगर यहाँ पर प्लस दो का अंतर है तो पहली बार तीन का अंतर है, फिर इसमें दो जुड़ गए, ठीक है, तो पाँच का अंतर हो गया। अब इसमें कितने का अंतर आ जाएगा, तो दोस्तों दो के बाद तीन, तीन जुड़ गए, तीन में फिर दो का अंतर आया, पहले तीन प्लस हो गए, ठीक है, फिर पहले दो प्लस हुई, सॉरी, फिर तीन प्लस हुए, फिर दो प्लस हुए, फिर यहाँ पर पाँच प्लस हुई है। मतलब इन इनका जब हम अंतर देखेंगे, पाँच और तीन का अंतर देखेंगे तो इसमें कितने का अंतर आ रहा है, दो का, मतलब दो ऐड हो रहा है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर पाँच, पाँच के बाद सात प्लस हो जाएंगे और फिर यहाँ पर फिर दो प्लस हो जाएंगे। तो दोस्तों इसका आंसर क्या आ जाना चाहिए, इस हिसाब से जब इसका आंसर देखेंगे तो इसका आंसर आ जाना चाहिए उनतीस के बाद हम क्या करेंगे, सात ऐड कर देंगे।
जब हम उनतीस के बाद सात ऐड करेंगे तो इसका यहाँ पर आंसर आ जाएगा थर्टी सिक्स, छत्तीस, और यहाँ पर क्या आ जाएगा प्लस दो, यहाँ पर लिख देते हैं ये सेवन प्लस दो, तो छत्तीस के बाद कितना आ जाएगा अड़तीस। तो आई होप दोस्तों आपको समझ आ गया होगा कि हमें किस प्रकार से क्वेश्चन निकालने हैं। छत्तीस और यहाँ पर कितना आ जाएगा अड़तीस आ जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर इस प्रकार से निकल जाएगा। चलते।